काफ़ी सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको अपना dog ब्रीड Aggressive बनाना है, उनको ऐसा चाहिए dog ब्रीड जो अटैक करे, बाइट करे। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो ज़रूर से याद रख लेनी चाहिए अगर आपको एक खतरनाक dog ब्रीड चाहिए या Aggressive dog ब्रीड बना रहे हो तो। और ये चीज़ें आपको बहुत ही काम की है, तो ये वीडियो ज़रूर से पूरी देखना। साथ साथ एक और चीज़ बताऊंगा जिसका खास ध्यान रखना पड़ेगा आपको, वरना काफ़ी पछताना पड़ सकता है। तो ये वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा। नंबर वन, काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि अपने dog ब्रीड को ख़तरनाक बनाने के लिए उसे मारने की कोशिश करते हैं या फिर एक जगह पे बांध के रखेंगे और उसे गुस्सा दिलाने की कोशिश करेंगे। ये सबसे गलत वे होता है आपके dog ब्रीड को Aggressive बनाने का। वह Aggressive बन रहा है और साथ साथ बॉन्ड भी टूट रहे हैं आपके। Dog ब्रीड आप क्या चाहते हो कि Aggressive कब हो, कि आप पे कोई ख़तरा हो या फिर उस पर कोई अटैक हो रहा हो तो वो खुद की प्रोटेक्शन के लिए, आपकी प्रोटेक्शन के लिए करे। लेकिन अगर आपका बिहेवियर ऐसा रहेगा तो सबसे पहले आप एक गलत ओनर साबित होते हो, एक गलत इंसान साबित होते हो अगर आपके dog ब्रीड को मारते हो। और आपको dog ब्रीड लेना ही नहीं चाहिए, मेरी सजेशन है। इफ़ ला रहे हो और इस तरह से Aggressive करते हो तो वो क्या होगा, देखिए बाहर के लोगों के साथ तो Aggressive होगा, आपके साथ भी हो जाएगा। अगली बार आप नोटिस करोगे कि उसको उसी तरह से कुछ करने जाओगे, जैसे हाथ दिखाया उसे वो साइन समझ लेगा और तुरंत गुर्राएगा हूँ ऐसे करके, या फिर दांत निकाल लेगा, बाग करने की कोशिश करेगा। और कई सारे मैंने केसेस खुद देखे हैं जिसमें dog ब्रीड अटैक कर देता है। और ये सिर्फ आपको लगेगा कि मेरे ऊपर किया, नहीं, कहीं पे भी उसे ऐसा लगेगा घर वाले मेंबर इवन उसे खाना देने के लिए मजाक में भी करेंगे तो वो अटैक कर देगा। तो सोच लीजिए अगर आपकी एक गलती इतनी बड़ी महंगी पड़ती है तो आपके dog ब्रीड को Aggressive बनाने का ये कभी भी एक रियल और अच्छा तरीका नहीं है। नंबर टू, वो क्या करेंगे कि बचपन से ही बोलेंगे छू अटैक, छू अटैक, ऐसी चीज़ें कराते रहेंगे, कोई दिखे तो मारो काटो, ऐसी सब चीज़ें बोलते रहते हैं। तो इससे dog भी ट्रिगर होने लग जाता है। तो आगे चल के वो कोई भी आसपास से गुजर रहा हो, घर के मेंबर में भी छू कर दिया तो वो तुरंत काट लेता है। तो ये एक बड़ी गलती काफ़ी ज़्यादा ही प्रॉब्लम करती है। इवन if अगर आप बाहर वाले किसी dog ब्रीड, dog ब्रीड के पास भी ले जाते हो उसे खिलाने, तो भी वो उस पर अटैक कर देगा। तो ये सब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा जो dog ब्रीड को Aggressive बनाना चाहते हैं या फिर अपने dog ब्रीड को socialize नहीं कराते, उनमें ये देखा जाता है। और आप सोचेंगे कि क्या है, बाइट कर लेगा, उसे बता देंगे कि कुछ नहीं मेरा dog ब्रीड के इंजेक्शन है, लेकिन वो बाइट की पावर Aggressive dog ब्रीड बना रहे हो उसकी बाइट फोर्स के में भी आपकी चमड़ी भी उखाड़ दे। तो ये सब मजाक में मत लीजिए। सेकेंड के बाद अब आता है थर्ड। थर्ड में आप सोचोगे कि चलो ये संभालेगा कि बाइट फोर्स कम नॉर्मल है, काटा नहीं है, कुछ नहीं है, सिर्फ काटा है तो क्या हो जाएगा मेरे साथ। तो देखिए सामने वाला के जो पर्सन होगा उसको आपको काटने की वजह से जो भी खर्चा होगा, उसकी लाइफ में भी खतरा आ सकता है, तो वो सब कुछ आप पे आएगा। साथ साथ वो अगर केस कर देगा तो सोच लीजिए कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है आपके साथ।
तो अगर आपको पालने का शौक है Aggressive dog ब्रीड और लाने की सोच रहे हो, तो काफ़ी लोग कैसा बोलते हैं कि मेरे को Aggressive चाहिए, किसी का देखा देखी में ले आते, तो ऐसा मत कीजिए। ला रहे हो प्रॉपर नॉलेज, अगर ला दिया है तो उसकी अच्छे से सोशलाइजेशन, अच्छे से ट्रेनिंग करिए, क्योंकि वो हर एक पल में आपको काम आएगा। नंबर फोर, एक अच्छा बॉन्ड नहीं बनाते और एक अच्छा हार्नेस भी नहीं लाते। अब काफ़ी लोग ये सोचते हैं कि हाँ सर मैंने अपने dog ब्रीड को अच्छे से पकड़ के रखा है, बेल्ट लगाता हूँ, अब कहीं भी ले जाता हूँ तो नॉर्मल रहता है वो। लेकिन dog ब्रीड क्या होता है, कभी भी ट्रिगर हो सकते हैं, क्योंकि आपने बचपन से उसे ट्रेन ही ऐसा किया है। तो अगर आपका dog ब्रीड अचानक से जो गोल बेल्ट होता है वो क्या कर सकता है, तोड़ भी सकता है, क्योंकि काफ़ी लोग क्या करते हैं कि हुक वाला लाते हैं या फिर ऐसे बटन वाला लाते हैं, तो ये क्या जल्दी से टूट जाते हैं, या फिर ऐसे बेल्ट लाते हैं ये भी टूट जाते हैं। तो अगर ला रहे हो तो स्ट्रॉन्ग लाइए। सेकेंड, dog ब्रीड को पता होता है कि ये बेल्ट जो है मैं कैसे खोलूँ, क्योंकि वो हर एक वे ट्राई करेगा, आड़ा खींचेगा, साइड खींचेगा, ऊपर खींचेगा और पीछे खींचेगा, उसे लगेगा कि निकल रहा है, वो तुरंत उसी टाइप में भागने लगेगा और उससे निकल के किसी को काट लेगा, बाइट कर लेगा, अटैक कर लेगा, इवन उसकी लाइफ भी खतरे में आ सकती है। तो आपकी ये छोटी-छोटी चीज़ें उसको Aggressive बनाने के लिए काफ़ी बड़ी दिक्कतें कर सकती है। तो dog ब्रीड को Aggressive मत बनाइए, ट्रेन कीजिए, प्रोटेक्शन के लिए ट्रेन कीजिए, वो ऑटोमेटिकली जो है Aggressive मोड कर देगा अगर ख़तरा महसूस होगा तो। लेकिन ट्रेनिंग और सोशलाइजेशन ज़रूर से रखिए। अगर आपको इसमें से हार्नेस या dog का कुछ भी लेना है तो नीचे अमेजोन शॉप की लिंक दी है हमारी खुद की Atmix की, तो वहाँ पे आपको सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे। साथ साथ dog ब्रीड के लिए कुछ और फूड वूड लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक्स है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।